हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे Maps के बारे में, मानचित्र के बारे में। तो हम लोगों ने मानचित्र के टॉपिक में लास्ट टॉपिक देखा था अफ्रीका की प्रमुख झीलों के बारे में, ठीक है। इसमें बात करने वाले हैं यूरोप की प्रमुख झीलें, ठीक है, यूरोप की प्रमुख झीलें। चलिए तो सबसे पहले यूरोप की हम लोग स्थिति देख लेते हैं map में, कहाँ है आखिर यूरोप, ठीक है। ये हमारी प्यारी पृथ्वी है, ये हमारी प्यारी पृथ्वी दिख ही रही है आपको। इसमें हमारा ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है, ठीक है। फिर ये एशिया महाद्वीप है, ये आपका भारत, प्यारा भारत, ये बंगाल की खाड़ी है, लक्षद्वीप, श्रीलंका यहाँ है, अरब सागर, पाकिस्तान लगा हुआ है, अफगानिस्तान, ये ऊपर चीन लगा हुआ है, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, ठीक है। यही आपका है। ये नीचे दक्षिण अफ्रीका महाद्वीप है, ठीक है। ये है आपका यूरोप, ठीक है। रूस का कुछ भाग आता है इसमें, ठीक है। तुर्की, जॉर्जिया का कुछ भाग आता है, ठीक है। कृष्ण सागर है, ये भूमध्य सागर है। Greece, Spain, Portugal, Ireland, Iceland, Norway, Sweden, Finland, Denmark, Belgium, France, Poland, Austria, Croatia, Hungary, Serbia, Ukraine, Belarus, ठीक है। ये है आपका यूरोप महाद्वीप। ये आपका बाल्टिक सागर है, उत्तरी सागर है, देखिए। ये आपका बिस्के की खाड़ी है, ठीक। ये लंदन है, उत्तरी सागर, यूनाइटेड किंगडम, ये आइसलैंड है आपका, बाल्टिक सागर देख लिया है, बोथनिया की खाड़ी, फिनलैंड। चलिए तो इनकी स्थिति देखते हैं, झीलों की अब स्थिति देखते हैं आखिर है कहाँ ये झील, ठीक। ये है आपका प्यारा यूरोप, ये आपकी सभी झीलें हैं, ठीक है।
ये है आपकी लेडोजिस्को झील, ठीक है। यहाँ क्या है? लेडोजिस्को झील। इसके बारे में आपको याद रखना है कि यह यूरोप की मीठे पानी की झील है, यह रूस में अवस्थित है, ठीक है। ये रूस में स्थित है, मीठे पानी की झील है। यही है ओनेजिस्को झील, ओनेजेस्को झील। इसके बारे में याद रखिए, यह यूरोप की मीठे पानी की ये भी झील है और यह भी ओजेरा रूस में अवस्थित है, ठीक है। ये दोनों मीठे पानी की झील है। ये आपकी कैस्पियन सागर है, रूस में ही कैस्पियन सागर है, ठीक। और बात करें इसकी, ये आपकी ओनेगा झील है। कौन सी? ओनेगा झील। कौन? ओनेगा झील के बारे में याद रखिए कि रूस में स्थित हिमानी निर्मित झील है। यह महत्वपूर्ण बंदरगाहों में से एक है। इसे नहरों के द्वारा राइट सागर से जोड़ा गया है, ठीक है। फिर आपकी ये लडोगा झील है। लडोगा झील के बारे में आपको याद रखना है कि सोवियत रूस तथा फिनलैंड की सीमा पर स्थित एक झील जो यूरोप की सबसे बड़ी तथा सोवियत संघ की दूसरी बड़ी झील है। सोवियत संघ की सबसे बड़ी झील है बैकाल, जो यूरेशिया की मीठे पानी की झील है, ठीक है। ये आपकी अलू झील है। कौन सी? अलू झील। फिनलैंड की झील प्रदेश में स्थित हिमानी निर्मित झील है। फिनलैंड को हजारों झीलों का देश कहा जाता है क्योंकि इसके दक्षिणी भाग में असंख्य झीलें हैं, बहुत ज़्यादा झीलें हैं, इसलिए फिनलैंड को हजारों झीलों का देश कहा जाता है, ठीक है। फिर ऊपर जाएं तो इनारी झील है। कौन सी? इनारी झील। यह झील फिनलैंड तथा रूस की सीमा पर स्थित है। यह हिमानी द्वारा निर्मित झील है, ठीक। फिर नासी झील है आपकी, नासी झील। नासी झील के बारे में याद रखिए, यह भी फिनलैंड की झील है। यह झील साइमा झील से पश्चिम में अवस्थित है। ये साइमा झील है आपकी, कौन सी? साइमा। यह झील भी फिनलैंड में स्थित है। यह भी हिमानी निर्मित झील है। लडोगा झील इसके पूर्व में स्थित है। यह लडोगा झील आपकी, ठीक है। फिर आपकी लडोगा झील हो ही गया।
ये आपकी बैटन झील है। बैटन झील, बैटन झील स्वीडन के दक्षिणी भाग में स्थित मीठे पानी की झील है। और वेनर झील ये भी आपकी स्वीडन के दक्षिणी भाग में स्थित है, ये भी मीठे पानी की झील है। दोनों झीलें आपकी ये स्वीडन में है, ठीक है। फिर बात करें तो ये आपकी आचिड़ झील है, ये आपकी बालाटन झील है। कौन सी? बालाटन झील हंगरी में स्थित है, ठीक, हंगरी के मध्य में स्थित है झील। पर्यटन की दृष्टि से महत्वपूर्ण है क्योंकि यह बहुत खूबसूरत है, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग बात करें नेस झील, ये आपकी नेस झील है, स्कॉटलैंड में स्थित झील के दक्षिणी छोर पर फोर्ट ऑगस्टस शहर भी बसा हुआ है, ठीक है। फिर बात करें ये आपकी कैरीड केटर झील भी है यहाँ, ठीक है। फिर आपकी लोमोंडो झील है। कौन सी? लोमोंडो झील। यह झील स्कॉटलैंड में गैम्पियन पर्वत श्रेणी की तलहटी में अवस्थित है। यह मीठे पानी की झील है, ठीक है। री झील यह भी आयरलैंड में के मध्य में स्थित है। समून नदी इस झील से होकर प्रवाहित होती है। फिर नीचे आए तो आईसेल झील, कौन सी? आईसेल झील, यह है आपकी आई झील है। आईसेल झील आपकी नीदरलैंड स्थित उथली झील है जो पहले आंतरिक सागर का भाग थी, ठीक है। फिर बात करें कांस्टेंस झील है ये आपकी, कॉन्स्टेंस झील है आपकी आल्प्स के उत्तर स्थित है यह झील जर्मनी, स्विट्जरलैंड तथा ऑस्ट्रेलिया का मिलन बिंदु है। एनएनसी झील है ये आपकी, यही कौन सी? एनएनसी झील। फिर आपकी जेनेवा झील है ये, जेनेवा झील, इसका पुराना नाम लेमानुस है। जेनेवा झील का पुराना नाम है लेमानुस। यह आल्प्स पर्वत पर स्थित स्विट्जरलैंड के दक्षिण पश्चिमी भाग में अवस्थित है। इससे होकर रोन नदी बहती है। जेनेवा नदी नगर जेनेवा झील के तथा रोन नदी के किनारे बस है, ठीक है। फिर आपका गार्डा झील है, कौन सी? गार्डा।
ठीक है। फिर आपका ये बोलसेना झील है, कौन सी? बोलसेना झील। तो ये थी आपकी महत्वपूर्ण झीलें, बोलसेना हो गई, सभी देख ली। ठीक है, रूस में जितनी भी आपकी झीलें हैं सभी में हम लोगों ने बात कर ली। अब इनमें जो आपको पॉइंट रखना है महत्वपूर्ण याद, उन्हें भी देख लेते हैं हम लोग। ये है आपकी यूरोप की काराचा झील, रूस में मास्को से पूर्व स्थित एक प्रदूषित जल की झील है, जिसका जल चेरनोबिल के प्रदूषण से अधिक प्रदूषित है। याद रहे कि 1986 में चेरनोबिल में एक नाभिकीय दुर्घटना हुई थी। ठीक है, याद रखना है आपको। फिर आपकी जेनेवा झील है, इसका पुराना नाम है लेमानुस। यह आल्प्स पर्वत पर स्थित स्विट्जरलैंड के उत्तर दक्षिण भाग में स्थित एक झील है। इससे होकर रोन नदी बहती है। जेनेवा नगर जेनेवा झील तथा रोन नदी के किनारे स्थित है। फिर है आपकी लडोगा झील, सोवियत रूस तथा फिनलैंड की सीमा पर स्थित एक झील जो यूरोप की सबसे बड़ी तथा सोवियत संघ की दूसरी सबसे बड़ी झील है। याद रखना है, सोवियत संघ की सबसे बड़ी झील बैकाल झील है, जो यूरेशिया की मीठे पानी की झील है। ठीक है। फिर आपकी है ओनेगा झील, रूस स्थित हिमानी निर्मित झील है। यह महत्वपूर्ण बंदरगाहों में से एक है। इसे नहरों के द्वारा राइट सागर से जोड़ा गया है। फिर आपकी लोडोजे स्को झील, यह यूरोप की मीठे पानी की झील है, यह रूस में अवस्थित है। ठीक। फिर ओनेजे स्को झील, यह यूरोप की मीठे पानी की झील है और यह भी आपकी ओजेरा रूस में स्थित है। फिर बात करें कॉन्स्टेंस झील, आल्प्स के उत्तर स्थित यह झील जर्मनी, स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रेलिया का मिलन बिंदु है। आइसेल झील, नीदरलैंड स्थित उथली झील जो पहले आंतरिक सागर का भाग था। ठीक। वेनर्न तथा वेटर्न झील, ये दोनों आपकी झीलें स्वीडन में दक्षिणी भाग में, और ये मीठे पानी की झीलें हैं। फिर है बालाटन झील, हंगरी के मध्य स्थित झील काफी खूबसूरत है, पर्यटन की दृष्टि से ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक। लोमोंडो झील, यह झील स्कॉटलैंड में गैम्पियन पर्वत श्रेणी की तलहटी में अवस्थित है। यह मीठे पानी की झील है।
फिर है नेस झील, स्कॉटलैंड स्थित झील के दक्षिणी छोर पर फोर्ट अगस्टस शहर बसा हुआ है। फिर आपकी री झील है, यह झील आयरलैंड के मध्य में अवस्थित है। समोन नदी इस नदी से होकर प्रवाहित होती है। फिर आपकी इनारी झील है, यह झील फिनलैंड तथा रूस की सीमा पर अवस्थित है। यह हिमानी निर्मित झील है। फिर आपकी साइमा झील, यह फिनलैंड में स्थित है। साइमा झील आपकी फिनलैंड में स्थित है। यह भी हिमानी निर्मित झील है। लडोगा झील इसके पूर्व में अवस्थित है। फिर है अलू झील, फिनलैंड की झील प्रदेश में स्थित हिमानी निर्मित झील। इसमें याद रहे कि फिनलैंड को हजारों झीलों का देश कहा जाता है, क्योंकि यहाँ सबसे ज्यादा दक्षिणी भाग में असंख्य झीलें हैं। फिर आपकी नासी झील, यह फिनलैंड की झील है। यह झील साइमा झील से पश्चिम में अवस्थित है। तो ये थी आपकी यूरोप महाद्वीप की झीलें। आगे हम लोग बात करेंगे एशिया महाद्वीप की झीलों के बारे में, ठीक है।